येस बच्चो येस प्रिवेस वीडियो में बच्चे हमने कम्प्लीट करी थी 11.2 एक्सेस ठीक है और अगर किसे वो कोई भी क्वेरी है तो वो कमेंट बॉक्स में डाल देना किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी आपके बास है आज हम स्टार्ट कर रहे हैं बच्चे 11 चेप्टर मिसलिनस के पॉर्शन उसने देगी है तो हम मिसलिनस यहां पर स्टार्ट करेंगे फॉर्मले आपके वही लगे के जो हमने 11.2 और 11.1 में बेसिकली 11.2 यह आपके सारे फॉर्मले यहां पर यूज होंगे ठीक है न तो यहां पर देखिए फ़र्श कोशन है आपके पास यहां से एक मिन की फाइंद आंगल बिट्वीन दा लाइंज अंगल बिट्वीन दा लाइंज अंगल फाइंट करने आपको लाइंस की बीच म मिन फॉर्मलांइज बिट्वीन लाइंज ऑनारे पास क्या है लाइंस की आपको डारेक्शन रेषु डीलिपले सुपोह की फर्स लाइन इसके टारेक्शं रेषयो है ए तीक है और यहां हो पास न्बाना लांए इसके direction ratio है B minus C, C minus A, add A minus D, ठीक है, आपको पता है कि अगर direction ratio होते हैं तो algorithm between two lines क्या formula होता है, हमारे पास cos theta is equal to A1, A2, B1, B2, plus C1, C2, यह क्या है, direction ratio of two lines है, ठीक है, और इसके बाद क्या आता है, क्या आता है नीचे, mode of, mode of, A1 square, B1 square, C1 square, next is, A2 square, B2 square, C2 square, ठीक है, इसको हम एक, पूरे complete mode में डाल दें, clear, यह आपके पास है, formula in the between two lines के लिए, अब यहां से हम निका रहेंगे, cos theta is equal to, cos theta is equal to, क्या आएगा यहां पर, multiply करेंगे हम, तो क्या आएगा, A1, A2, A1 है कि आपके पास A2 है, आपके को multiply करो, A, B minus C, B, C minus A, and C, A minus B, और यहां पर हमारे पास, इनका, modulus निकालेंगे, A2, B2, C2, under root B, B minus C, all square, C minus A, all square, और थोड़ा सा और इसको extend कर लेते हैं, A minus B, all square, यह हमारे पास क्या आएगा, modulus निकल कर आजाया, ठीक है न, modulus आजाया निकल के, आप यहां पर क्या करना है आपको बच्चे, पहले आपने multiply करेंगे, तो multiply करेंगे, तो आपके पास क्या है यह value, A, B minus A, C, B, C minus B, A, C, A minus C, B, तो आजाया, नीचे मागी values जो है, हमारी agities ही रहेंगी, A square, B square, C square, तो यहां पर हमारे पास क्या आजायाएगा, C, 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 C Find the equation of a line parallel to x-axis and passing through the origin. यह हमें निकालना है. तो देखी क्या करेंगे? सबसे पहले हम एक point ले लेते. Let us take one point. Let us take one point in x-axis. x-axis पर हम कोई point ले लेते हैं. ठीक है? अब x-axis पर हमने कोई point ले लिया. तो point हमारा किस तरीके से होगा? a,00 और इस point का नाम हमने दे गया capital ले. अब ओरीजन से, ओरीजन के जो coordinates हैं. ओरीजन के coordinates हैं, आपको पता है, 00 होते. और a के जो coordinates हैं, वो हमारे पास a, 00 है. तो direction, direction ratio, offline, oe. oe की क्या direction ratio होगे? a, 00, यही तो होगे direction ratio. direction ratio में आप a के component में से, ओर के component minus करने हैं, ठीक है? यह हमारे पास direction है. अब हम लेंगे equation of line. अब हमें चाहिए equation of line, which is parallel to x-axis and passing through the origin. तो general equation हमारे पास क्या होती है? equation of line होती क्या है? equation of line is given by x-x1. अपोन में जो vector आपड़, ठीक है? तो vector यह आपर लेंगे, आप क्या होता है vector a? next, y- y1b and z- z1yc, ठीक है? आप क्योंकि line आपकी parallel है, किसके? किसके parallel है? x-axis. अब क्योंकि आपकी line x-axis के parallel है, तो जो parallel line के component है, बत्ब जो parallel vector है, वो तो हमारे 0-0 होगा? रहा? 0-0 होगे. तो generally a, b, c, आपके पास क्या होगे? 0-0. बट a की जो value है, जो first point a है, वो आपके पास a है यहाँपर. बाकी आपके पास 0-0. तो क्या equation आएगी? x-0 upon a, y-0 upon 0, and z-0 upon 0. अगर आप a को उधर ले जाते हैं, a को side ले जाते हैं, तो आपके पास यहाँपर क्या आएगी? next equation क्या आएगी? यहाँपर इधर प्रब लेती हूँ मैं. x-0 upon 1, y upon 0, and z upon 0 is equal to a. ठीक है? So, equation of line, equation of line parallel to x-axis, and passing through origin. passing through origin. origin से जो pass हो रही है. क्या होगी आपके पास? passing through origin. तो क्या होगी आपके पास? x-y by 1, 0 घटा सकते हैं, y upon 0, and z by 0. यह आपके पास equation होगी. देखिए, passing through origin. जो origin होगा, वो आपके लिए ना, generally a vector की तरह काम करेगा. जैसे आपने a vector बढ़ा equation में, और जो आपके पास, वो जो line है, जो parallel to x-axis है, वो किसकी तरह work कर रही है? b vector की तरह है. तो जो b vector के component है, आपके पास क्या है यहांपर? a, 0, 0, ठीक है? a, 0, 0, और origin से वो pass कर रही है. line जो origin से pass कर रही है, तो आपके पास, जो point है, a vector की हो, क्या मीनिंगे आपको? 0, 0, 0, ठीक है? तो हमने यहांपे solve कर रही है, यह आपके पास required equation आगी. clear है? ठीक है? next question है, जिसे की, question number 3 पर आते हैं हम, if the lines are perpendicular, then find the value of K. if lines are perpendicular, then find the value of K. if lines are perpendicular, तो यह question हमारा exercise में था, similar type का था बिल्गुल, उसमें हमने जो condition लगाए थी, same condition हम यहांपे apply करेंगे, इसमें देखिए, perpendicular की condition में, जो हमारे direction ratios होते हैं, दो lines के, उनका जो product होता है, आपस में, वो क्या होता है, हमारा 0 होता है, तो थर्ड case में, थर्ड portion के उपर आरें, lines हैं आपके पास, x-1 by-3, y-2 by 2K, and z-3 by 2, इसमें हमें दी हुई है, next line यहीं पर मैं लिख देती हूं, x-1 by 3K, y-1 by 1, and z-6 by-5, are perpendicular to each other, given हैं आपको perpendicular to each other, यह दोनों line perpendicular है, यह क्या perpendicular है, यह इसने हमें दी है, perpendicular में सबसे पहले तो मैंने आपको, आपको जो ध्यान लगने वाली बात है, कि जो line सा, वो proper form में हो ली जाहिए, एक बार ध्यान लगना, otherwise आपका करा-करा समसाला गलत हो जाएगा, और number मिलेंगे G2, सिर्फ आपकी एक छोटी सी लापरवाई की बज़े से, आपकी जो form है, वो यह होनी चाहिए, आपका x-x1 upon a, y-y1 upon b, और z-z1 upon c, इससे आप करदारिजन करके, proper form में लिखेंगे, आप यहां से जो हमारे पास, अपकी बात की condition है, a1, a2, b1, b2, c1, c2 is equal to 0, ठीक है, इसे दो line से उनके हमारे direction ratio है, तो यहां पर देखे, यह आपके पास a1 है, यह b1 है, और यह c1 है, इसी तरह से यह आपके पास a2 है, यह b2 है, और यह c2, a2 है, हाँ b2 है, और c2 है, multiply करेंगे आप minus 3 को 3k से, तो minus 3 into 3k, plus 2k into 1, plus 2 into minus 5, तो क्या आजाएगा, minus 9k, plus 2k, और minus 10, is equal to क्या आना चाहिए, आपके पास 0 आना चाहिए, ठीक है, तो is equal to, हम यह solve करेंगे, तो यह 0 आप लेंगे चल रही हो, आना नहीं चाहिए, already perpendicular है, तो 0 है, already perpendicular है, तो 0 है, तो आप यह 0 के एकवर रखेंगे, हाँ जी, minus 9 से 7, minus 9 से 7, आप minus करोगे, minus 7 के, ठीक है, and minus 10, is equal to 0, तो उधर लेकी जाएंगे, इसको, plus 10 हो जाएगा, and k is equal to 10 अपोल में, 7, यह k की value हमारे पास निकल कर आगे, clear, यह k की value हमारे पास निकल कर आगे, तो यहां से आपके पास, जो values आईगें, basically, यह perpendicular की condition, लेकर निकाली गए लेगे, k की value, ठीक है, यहां, clear, ठीक है, next हमारे पास है, sum number 4 की हम बात कर लेते हैं, NCRT बच्चे, पढ़ते समय न, NCRT अपने पास रखा करो, ताकि question को reading करने में भी सही रहे, और new NCRT से हम कर रहे हैं, all N से आठे हम फोरो नहीं कर रहे हैं, ठीक है, find the shortest distance between the lines, lines आपके पास है, you have to find the shortest distance between the lines, sum number 4 की बात कर रहे हैं, देखे, shortest distance, जो है, हमने exercise में इसका question किया था, और, कुछ question मैंने sign भी करने के लिए दिये थे, यहाँ पर भी आपको मैं सिर्फ हिंट दे रही हूँ इसकी, जैसे R है मेरे पास, 6I, 2J, 2K, ठीक है, plus lambda, I minus 2J, plus में 2K, दूसरी हमारे पास line है, minus 4I, minus K, plus में mu, 3I, minus 2J, और 2K, ठीक है, अब इन दोनों की अंदर जहान से देखिए, सबसे पहले हमें A1, vector निकालना है, अगर आप standard form से comparison करें, standard form से comparison करें, तो A है 6I, 2J, 2K, ठीक है, A1, बगर A2 क्या है, minus 4I, minus K, similarly, जो B1 vector है, वो है, minus 2J, plus 2K, और B2 vector जो है, वो है, हमारे पास, 3I, minus 2J, and 2B, सबसे पहले, आप लिएकों चेक किया, B1 और, is not equal to B2, B1 vector, is not equal to, B2 vector, ठीक है, तो lines कैसे हैं, आपकी, skew lines है, skew lines इस तरह ऐसे होती है, ठीक है, तो skew lines है, आपकी, they are not parallel to each other, ठीक है, तो इस case में, जो हमारे distance होता है, between, two lines के बीच में, वो क्या आएगा, B1 cross B2 dot, A2 minus A1, अपोन में, modulus of B1 cross B2, ठीक है, यह formula हमें निकालना है, B1 cross B2 भी मैंने, आपको previous question में से खाया था, exercise के, A2 minus A1 ही हनिकालने के, दोनों का dot product और इनका model अगर, किसी को इसके solution में problem है, तो वो video exercise 11.2 की देख लें, ठीक है, वहाँ सके इसको solve करें, कोई problem नी आएगे, अराम से इजनी solve हो जाएगा तुम के लिए, ठीक है जी, यहाँ तक आपको करना है, ठीक है,